बॉलिविट के सितारे अपनी फिल्म को अच्छा बनाने में जी जान लगा देते हैं शाहत कपूर कंगना रनाथ और सैफ अली खान स्टारल फिल्म ड्रंगून का ट्रेलर आउडियंस को काफी पसंद आ रहा है ट्रेलर रिलीज के बाद अब तक इसे 10 मिलियन से जादा लोग देख चुके हैं फिल्म में तीनों का काम काफी जबरतस्त नजर आ रहा है जिसका असर ट्रेलर को मिल रहे व्यूज पर देख रहा है आपको बता दें कि रंगून की स्टोरी उस टाइम की है जब भारत अंग्रेजों का गुलाम था साजित नारियाड वाला और विशाल भारत द्वाज के प्रडाक्शन में बन रही ये फिल्म एक लव प्राइंगल स्टोरी है सैफ अली खान एक राजगराने के राजगुमार के किरदार में है और शाहित कपूर एक आर्मी परसनल का रोल प्ले कर रहे हैं दोनों को ही कंगना रनाओट से प्यार हो जाता है जिसका नाम होता है जूलिया जो इस फिल्म में बॉलिवुड एक्ट्रुस का किरदार निभा रही है कंगना रनाओट को पाने के लिए दोनों के बीच होने वाली जंग ही रंगून की कहानी है इस फिल्म में एक्शन और रोमैंस दोनों देखने को मलेगा ये फिल्म 24 फरवरी को थियेटर्स में आ जाएगी बता दें कि 5 जनवरी को रिलीस किये गए इस ट्रेलर वीडियो को एक दिन में यूट्यूब पर 6,53 लोग देख चुके हैं और 15,800 लोगों ने से लाइक किया था जैसा कि आप सब जानते ही हैं विशाल, भारतवाज और सैफ अली खान मिलकर ओमकारा जैसी फिल्म दे चुके हैं वहीं दूसरी तरफ विशाल और शाहित कपूर ने मिलकर हैधर और कमीने जैसी क्लासिक फिल्म बनाई थी अब ये देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि क्या ये फिल्म बॉक्स ओफिस में धमाल मचा पाती है या नहीं